हेलो एवरीवन, आप सभी का CheezyCode में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Kotlin Flows की Testing के बारे में बात करेंगे, देखेंगे किस तरीके से हम लोग Flows को टेस्ट करते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो Flows के ऊपर हम लोग काफ़ी डिटेल में बात कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वाली सीरीज़ नहीं देखी है तो आप उसको देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एक सिंपल एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। तो ये मेरा एक सिंपल फंक्शन है जो मुझे एक Flow रिटर्न करेगा और यहाँ पे मैं दो वैल्यूज़ एमिट करा रहा हूँ। पहले मैंने वन एमिट कराई है, दो सेकंड के डिले के बाद मैंने दूसरी वैल्यू एमिट करा दी। तो देखते हैं इसके लिए अगर हमें टेस्ट केस लिखना होगा तो किस तरीके से हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं ऑल्ट इंसर्ट प्रेस करता हूँ और यहाँ पे इसके लिए टेस्ट फाइल जनरेट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं जे यूनिट फोर सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके लिए हम लोग टेस्ट केस जनरेट कर रहे हैं, तो इसको यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया, क्लिक ओके। तो इसमें कुछ भी Android वाला कोड नहीं है, तो यहाँ पे मैं जे वी एम वाली डायरेक्टरी सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्लिक ओके। तो ये हमारे लिए एक फाइल क्रिएट हो चुकी है और इसका यहाँ पे नाम चेंज कर देते हैं, इसको नाम दे देते हैं गेट Flow टेस्ट। सबसे पहले अपना सिस्टम अंडर टेस्ट बनाएंगे, तो हमारी क्लास का नाम है Flow डेमो। अब Flows जो होते हैं हमारे वो दो तरीके के होते हैं, एक हमारा कोल्ड Flow होता है और एक हमारा हॉट Flow होता है। कोल्ड के केस में क्या होता है, अगर हमारे पास कोई सब्सक्राइबर होगा तभी हमारा एग्जीक्यूशन चलेगा, और हॉट के केस में क्या होता है, वो किसी सब्सक्राइबर का इंतज़ार नहीं करता है, वैल्यूज़ एमिट करता रहता है। इसके साथ साथ एक और बात भी हो सकती है कि हमारे Flows जो होते हैं वो फाइनाइट भी हो सकते हैं और इनफाइनाइट भी हो सकते हैं। इनफाइनाइट और फाइनाइट से क्या मतलब है कि हमारा डेटा जो है वो प्रोड्यूस होता रहेगा, मतलब after certain interval of time हमारा डेटा प्रोड्यूस होता रहेगा। अब वो कंटिन्यूसली भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि कुछ सेकंड्स के बाद वो डेटा कंप्लीट हो जाए कि भैया मेरे पास इतना ही डेटा था, अब वो कंप्लीट हो चुका है, तो हमारा Flow जो है वो क्लोज हो जाएगा। बट इनफाइनाइट के केस में क्या होगा, कंटिन्यूसली हमारा डेटा आता रहेगा। बट जनरली हम लोग टेस्ट केसेस में क्या करते हैं, उस Flow के लिए या तो हम लोग एक मॉक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे कि भैया ये मेरा मॉक ऑब्जेक्ट है, ये मेरे को दो वैल्यूज़ या तीन वैल्यूज़ एमिट करेगा और उसी के बेसिस पे मैं अपना टेस्ट केस लिख लूँगा। या मैं अज्यूम कर लेता हूँ कि मेरी first value जो है वो ये होनी चाहिए, सेकेंड वैल्यू ये होनी चाहिए और उसके बेसिस पे मैं अपना टेस्ट केस लिख लूँगा। तो आई होप आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो दोबारा रिपीट करता हूँ इस बात को, या तो मैं एक मॉक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा जो मेरे को particular set of values return करेगा कि भैया ये मेरा Flow है, ये मुझे दो वैल्यूज़ रिटर्न करेगा, उसके बाद वो कंप्लीट हो जाएगा। या दूसरा तरीका क्या होगा, मैं उस Flow की दो तीन वैल्यूज़ को चेक करूँगा, अगर जो मेरा एक्सपेक्टेड रिजल्ट है वही आ रहा होगा तो मेरा टेस्ट केस पास हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग इसका टेस्ट केस लिखेंगे। अब Flows के अंदर हमारे पास कुछ यूजफुल मेथड्स हैं जिनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं इस सिस्टम अंडर टेस्ट के अंदर जाता हूँ और अपने इस फंक्शन को कॉल करते हैं जो हमारे को एक Flow रिटर्न करेगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास एक मेथड है toList के नाम से। तो ये क्या करेगा, Flow के जितने भी एलिमेंट्स होंगे उसको मुझे एज ए लिस्ट बना के दे देगा। तो मैं यहाँ पे लिस्ट कंपेयर कर सकता हूँ कि भैया मेरा ये वाला जो Flow है ये मुझे ये वाली लिस्ट रिटर्न करना चाहिए। या सिमिलरली हमारे पास एक मेथड है टेक के नाम से, तो यहाँ पे मैं उसे बता दूंगा कि भैया यहाँ पे मेरी दो वैल्यूज़ निकाल लेना और उसके बेसिस पे हम लोग अपना टेस्ट केस एग्जीक्यूट करा लेंगे। या इसके अंदर हमारे पास एक और मेथड भी है first के नाम से, तो ये मुझको Flow का first एलिमेंट निकाल के दे देगा। तो इस तरीके से हम लोग इन मेथड्स का यूज़ कर सकते हैं जो कि हमारे Terminal Operators हैं, मतलब ये हमारे Flow को स्टार्ट कर देते हैं, इनकी मदद से हम लोग अपना टेस्ट केस लिख पाएंगे। तो यहाँ पे मैं toList का यूज़ करता हूँ और इसको एक रिजल्ट में स्टोर करा लेते हैं।
अब यहाँ पे ही मुझे एरर दे रहा है क्योंकि हमारा सस्पेंड फंक्शन है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, रन टेस्ट का यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से मुझे रिजल्ट मिल जाएगा और उसके बेसिस पे हम लोग अपनी असर्ट स्टेटमेंट लगा देंगे, असर्ट डॉट असर्ट इक्वल्स। तो हमारी एक्सपेक्टेड वैल्यू है लिस्ट ऑफ वन कॉमा टू, क्योंकि जो हमारा Flow है ये हमारे को रिटर्न कर रहा है वन और टू, तो वही हमने यहाँ पे एक्सपेक्टेड वैल्यू में लिखा है और यहाँ पे मैं इसका रिजल्ट पास कर दूंगा। तो इस तरीके से हम लोग सिंपली अपने Flow को टेस्ट कर पाएंगे। तो इसको रन करते हैं एक बारी, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये टेस्ट केस पास हो चुका है। तो सिंपल Flows के लिए अगर आपको टेस्ट केसेस लिखने हैं तो आप इसके लाइब्रेरी फंक्शंस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका toList हो गया, first हो गया, लास्ट हो गया, टेक वाला मेथड आप यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको पांच एलिमेंट्स को टेस्ट करना है कि पांच एलिमेंट्स के अंदर ये वैल्यू होनी चाहिए, तो वहाँ पे आप टेक का यूज़ कर सकते हैं। तो ये था सिंपल Flows के बारे में। अब बात करते हैं कि Android में सपोज हमारे पास कोई Flow है, मतलब हमारा कोई Room Database है, वो हमारे को Flow रिटर्न कर रहा है, तो उसके लिए हम लोग टेस्ट केसेस कैसे लिखेंगे। तो Room Database की Testing के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना हुआ है, तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो मेक श्योर करें पहले वो वाली वीडियो देख लें, उसी का प्रोजेक्ट मैंने यूज़ किया है यहाँ पे। तो ये हमारे पास कोट्स डाउ है, तो यहाँ पे ये हमें रिटर्न कर रहा है लाइव डेटा। अब सपोज इसकी जगह ये मुझे Flow रिटर्न कर रहा होता और उसके लिए मुझे टेस्ट केसेस लिखने होते तो वो मैं कैसे करता। तो यहाँ पे मैं इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे हम लोग रिटर्न करेंगे Flow। तो इसकी टेस्ट फाइल ओपन करते हैं। तो हमने इस तरीके से इसके लिए टेस्ट केसेस लिखे थे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मुझे एरर दे रहा है क्योंकि यहाँ पे हम लोग लाइव डेटा एक्सपेक्ट कर रहे थे और लाइव डेटा के लिए हमने ये फंक्शन लिखा था गेट और अवेट वैल्यू, बट यहाँ पे अब हमारा ये चेंज हो चुका है, इसको मैंने Flow में कन्वर्ट कर दिया है। तो इस फाइल को मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। हम लोग एक और टेस्ट फाइल क्रिएट करते हैं जिसमें हम लोग Flow के लिए टेस्ट केसेस लिखेंगे। तो हमारे पास दोनों फाइल्स रहेंगी, एक लाइव डेटा वाली और एक हमारे पास Flow वाली। तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे इसको नाम देते हैं कोट्स डाओ Flow टेस्ट। उसके बाद यहाँ पे कुछ चेंजेस करते हैं। तो अभी के लिए इस डिलीट वाले फंक्शन को रिमूव कर देते हैं, एक सिंपल इंसर्ट वाला टेस्ट केस रन करके देखते हैं कि किस तरीके से हमारा ये फंक्शन काम करेगा। तो यहाँ पे मैं इस गेट और अवेट वैल्यू को रिमूव कर देता हूँ और इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप है हमारा वो Flow है। तो इस Flow के लिए हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे, यहाँ पे अपना एक फंक्शन कॉल करेंगे first के नाम से। तो जो भी मेरे Flow का first एलिमेंट होगा वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। तो बेसिकली इस टेस्ट केस के अंदर हो क्या रहा है, यहाँ पे मैं एक कोट इंसर्ट कर रहा हूँ अपने इस Room Database के अंदर। तो ये जो हमारा Room Database है ये मेरा इन मेमोरी डेटाबेस है, इसके अंदर हम लोग एक रो इंसर्ट करेंगे और चेक करेंगे क्या वो हमारी इंसर्ट हो गई है या नहीं हुई है। तो उसी के लिए यहाँ पे मैंने टेस्ट केस लिखा है कि पहले मैं अपना कोड जो है वो इंसर्ट करा रहा हूँ, उसके बाद मैंने उसको गेट किया। गेट करने के लिए हमने क्या किया, एक first फंक्शन कॉल किया है और उसी के बेसिस पर हम लोग इसका टेस्ट केस लिखेंगे। तो ये वाली जो असर्ट स्टेटमेंट्स है मेरी ये बिल्कुल सेम ही रहेंगी। तो इसको रन करते हैं। ये हमारा इंस्ट्रूमेंटेशन टेस्ट है क्योंकि यहाँ पे हमारे को कॉन्टेक्स्ट की नीड थी। तो अभी के लिए इसको कमेंट कर देते हैं यहाँ से और दोबारा रन करते हैं इसको।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये टेस्ट केस पास हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग इस first फंक्शन का यूज़ करके अपने Flow को टेस्ट कर पाएंगे। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो सिंपली यहाँ पे मैंने क्या किया है, लाइव डेटा को रिप्लेस कर दिया है Flow से, और Flow को टेस्ट करने के लिए हमने ये first फंक्शन कॉल किया है। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखते हैं। अब सपोज इसको यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ toList की फॉर्म में, और इस वाली लाइन को यहाँ से अभी कमेंट कर देते हैं। तो देखते हैं हमारा टेस्ट केस जो है वो रन होगा या नहीं। तो अगर मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो हमारा टेस्ट केस है ये कभी कंप्लीट ही नहीं होगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो Room Database के केस में क्या होता है कि जब भी हम लोग कोई Flow लगाते हैं या कोई लाइव डेटा लगाते हैं तो वो कंटिन्यूसली हमें डेटा की अपडेट्स देता रहता है। तो इस केस में जो हमारा Flow है वो कभी कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि toList जो है हमारा वो सस्पेंडेड स्टेट में ही रहेगा। जब तक हमारा Flow कंप्लीट नहीं होगा तब तक हमारे को रिस्पॉन्स नहीं देगा वो। बट यहाँ पे जो हमारा Flow है वो इनफाइनाइट Flow है, क्योंकि कंटिन्यूसली हम लोग रूम से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भैया तुम्हारे में जब भी कोई चेंज हो ना, तुम्हारे में कुछ भी इंसर्ट हो, अपडेट हो, डिलीट हो, तो हमें बता देना। तो जब भी मैं अपने कोट्स डाओ के अंदर यहाँ पे लाइव डेटा लगाता हूँ या कोई Flow लगाता हूँ तो ये जो मेरा डेटा होता है वो मेरा कंटिन्यूसली अपडेट्स देता रहता है। तो ये जो Flow है मेरा वो इनफाइनाइट Flow हो गया, और इनफाइनाइट Flow के केस में ये जो मेरा toList वाला फंक्शन होता है ये कभी कंप्लीट ही नहीं होता है। इसलिए यहाँ पे आप देखेंगे ये जो हमारा टेस्ट केस है वो चलता ही रहेगा। तो इसके लिए हमारे को कुछ और चेंजेस करने होंगे। तो अगर मुझे किसी इनफाइनाइट Flow के लिए टेस्ट केसेस लिखने तो मैं कुछ इस तरीके से टेस्ट केस लिखूंगा कि उसकी पहली आइटम देख लूँगा, दूसरी आइटम देख लूँगा, अगर ये मेरी एक्सपेक्टेड वैल्यू से मीट हो रही होंगी तो मेरा टेस्ट केस पास हो जाएगा। तो इसी चीज़ के लिए हमारे पास एक और लाइब्रेरी है जो कि पॉपुलर लाइब्रेरी है Flows को टेस्ट करने के लिए, Turbine. तो इसकी ऑलरेडी मैं एक डिपेंडेंसी ऐड कर चुका हूँ। तो इस टेस्ट केस को यहाँ पे मैंने पॉज कर दिया और अपनी बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल पे चलते हैं। तो ये मैंने एक डिपेंडेंसी ऐड करी है, ये हमारे को कुछ हेल्पर मेथड्स प्रोवाइड करती है जिससे हम लोग ईजिली अपने Flow को टेस्ट कर पाएंगे। तो देखते हैं इसका कैसे यूज़ करेंगे। तो सिंपल ही कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे सिंपली हम लोग क्या करेंगे, ये वाली लाइन को मैं ऐसे रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे toList की जगह हम लोग फंक्शन कॉल करेंगे टेस्ट। तो ये वाला जो मेरा टेस्ट फंक्शन है ये हमारे को Turbine Library ने प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे आप इसका नेम स्पेस देख सकते हैं। तो इसी का हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा कोट लिस्ट के नाम से, और इसके अंदर हमारे पास एक मेथड है awaitItem के नाम से। तो ये वाला फंक्शन हमारा बेसिकली क्या करेगा, जो भी मेरे Room Database की first अपडेट होगी उसको हमारे कोट लिस्ट में स्टोर कर देगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, इस कोट को इंसर्ट कराया है अपने Room Database के अंदर। तो उसके लिए यहाँ पे ये वेट करेगा, जैसी वो हमारे पास अपडेट आ जाएगी वो हमारे इस कोट लिस्ट के अंदर स्टोर हो जाएगी। तो इसी के बेसिस पे हम लोग अपने टेस्ट केसेस लिखेंगे। तो इस लाइन को यहाँ से मैं कट कर लेता हूँ और इसको इसके अंदर पेस्ट कर देते हैं। तो इस बार जो हमारे पास कोट लिस्ट है उसका जो साइज़ होगा वो वन ही आना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे एक असर्ट स्टेटमेंट लगाएंगे। अब यहाँ पे मुझे एक और स्टेप करना होगा, तो यहाँ पे मैं कॉल करूँगा फंक्शन cancel, क्योंकि जो मेरा Flow है उसका जो मेरा काम था वो डन हो चुका है। तो ये cancel फंक्शन क्या करेगा, जो भी आपके आगे के Flow के आइटम्स हैं उनको रिसीव नहीं करेगा।
उसका काम था एक आइटम को रिसीव करना, उसने रिसीव किया, उसके बेसिस पे टेस्ट केस लिखा और उसका काम डन हो गया। इसलिए हमने यहाँ पे cancel फंक्शन कॉल कर दिया। तो इसको रन करके देखते हैं, देखते हैं क्या आउटपुट आता है, इस बार हमारा ये कंप्लीट होता है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये टेस्ट केस पास हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग Turbine Library का यूज़ करते हैं। सपोज़ यहाँ पे मैं एक और अपडेट देता हूँ, यहाँ पे मैं एक और इंसर्ट कर देता हूँ रो, इसको यहाँ पे नाम देते हैं कोड टू, इसका टेक्स्ट चेंज कर देते हैं यहाँ पे, इसको कर देते हैं कोड टू और इसको यहाँ पे इंसर्ट कराते हैं, इसको लिख देते हैं कोड टू। तो इस केस में जो हमारे पास first आइटम आएगी, मतलब हमारे Flow से जो पहली अपडेट आएगी उसके अंदर हमारे पास दो रोज़ होंगी। और पहली अपडेट क्या है हमारी, हमने दो कोट इंसर्ट कराए हैं। तो इस कोट लिस्ट के अंदर हमारे पास दो कोट्स होंगे। तो इस बार हमारी एक्सपेक्टेड साइज जो होगी वो टू होगी। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे इसका टेस्ट केस लिखेंगे। तो इसको यहाँ पे अगर मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये वाला टेस्ट केस भी पास हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग इस Turbine Library का यूज़ करते हैं। तो यहाँ तक तो बात ठीक थी, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने इंसर्ट किया है वो एक ही बारी में इंसर्ट किया है। मतलब मैंने अपने Room Database को पकड़ा, उसके अंदर दो रोज़ इंसर्ट कर दी। तो जो मेरा awaitItem है ये हमारे को दो रोज़ रिटर्न करेगा। अब ऐसा हो सकता है कि थोड़ी सी देर बाद यूज़र ने कुछ एक्शन परफॉर्म किया, उसके बेसिस पे मेरे रूम के अंदर एक नई रो इंसर्ट हो गई। मतलब कुछ टाइम बाद मेरी एक और रो इंसर्ट हो जाती है हमारे Room Database के अंदर। तो उसको भी मुझे रीड करना है कि वो क्या है वैल्यू। तो उसके लिए यहाँ पे एक टेस्ट कोड लिखते हैं। तो यहाँ पे मैं लॉन्च फंक्शन का यूज़ करूँगा। यहाँ पे मैं एक नया कोरूटीन लॉन्च कर रहा हूँ और उसके अंदर इसको इंसर्ट कराएंगे और ये मैं इंसर्ट कराऊंगा डिले के बाद। तो यहाँ पे मैं एक डिले ऐड कर देता हूँ पाँच सौ मिली सेकेंड्स का। तो बेसिकली होगा क्या, first अपडेट के अंदर आपकी सिर्फ एक ही रो इंसर्ट होगी। थोड़ी देर के बाद, मतलब 500 मिली सेकेंड के बाद आपका ये जो कोड्स डाओ है ये आपका कोड टू इंसर्ट कर देगा आपके डेटाबेस के अंदर। जैसे ही आपका डेटाबेस के अंदर इंसर्ट होगा तो ये जो आपका Flow है ये आपको एक और अपडेट देगा। तो यहाँ पे मैं दोबारा से एक awaitItem कॉल कर पाऊँगा। तो यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल बनाता हूँ कोट लिस्ट टू के नाम से, और दोबारा से हम लोग यहाँ पे एक फंक्शन कॉल करेंगे awaitItem कि भैया मुझे तेरी सेकंड अपडेट भी पढ़नी है, जो भी Flow के अंदर सेकंड अपडेट आई है उसको भी मैं रीड करना चाहता हूँ और उसके बेसिस पे मैं कुछ टेस्ट केसेस लिखना चाहता हूँ। तो ये दोबारा से मैं यहाँ पे असर्ट स्टेटमेंट लगाऊंगा। तो इस केस में जो हमारी first स्टेटमेंट होगी यहाँ पे हमारे पास एक ही रो आएगी, बट ये जो हमारी सेकंड awaitItem होगी इसके अंदर हमारे पास दो रोज़ आ रही होंगी। दो रोज़ इसलिए आएंगी क्योंकि हमारी ये वाली रो भी इंसर्ट हो चुकी होगी। तो इसको यहाँ पे चेंज कर देते हैं, इसको यहाँ पे कोट लिस्ट टू कर देते हैं। तो एक बार इसको रन करते हैं, उसके बाद इसको एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये टेस्ट केस पास हो चुका है। तो एक बार इस पर डिबगर लगाते हैं, थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाएगी कि यहाँ पे हो क्या रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको डीबग करता हूँ। सबसे पहले जो हमारी awaitItem है ये हमारे को first अपडेट देगी। First अपडेट क्या है हमारी, हमने एक रो इंसर्ट करी है, तो वही हमारे पास यहाँ पे आउटपुट में आएगा। तो अगर मैं इस कोट लिस्ट पे ओवर करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास एरे लिस्ट के अंदर सिर्फ first कोट ही आ रहा है। अब उसके बाद क्या होगा, 500 मिली सेकेंड्स के बाद हमारा ये वाला जो कोट है वो दोबारा से इंसर्ट हुआ होगा। तो हमारे डेटाबेस के अंदर अब दो रोज़ हो चुकी हैं। तो ये जो हमारा awaitItem वाला मेथड है, इस बार जो हमारे को आइटम देगा उसके अंदर दो रोज़ होंगी, इसलिए यहाँ पे मैंने एक्सपेक्टेड वैल्यू में टू पास किया है। तो अगर मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोट लिस्ट के अंदर इस बार जो हमारे पास आइटम्स आई हैं वो दो आइटम्स आई हैं, कोट वन और कोट टू। तो इस तरीके से हमने ये टेस्ट केस लिखा है। तो इस तरीके से हम लोग अवेट आइटम्स का यूज़ कर सकते हैं अगर हमें मल्टीपल आइटम्स रिसीव करनी है अपने Flows से। तो आई होप आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो ये मैंने Testing के लिए ही ऐड किया था, तो इस कोड को मैं ऐसे रिवर्ट कर देता हूँ। तो आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, पहली बार अपडेट आई तो हमने awaitItem किया, उसने मैं आइटम दे दिया, उसके बेसिस पे मैंने अपना टेस्ट केस लिख लिया। अब सपोज हमारा Flow जो है वो थोड़ी सी देर के बाद मुझे दोबारा से डेटा देता है, तो मैं दोबारा से awaitItem को कॉल करूँगा, वो मुझे दूसरी अपडेट देगा, उसके बेसिस पे मुझे जो टेस्ट केसेस लिखने होंगे वो मैं टेस्ट केस लिख लूँगा। तो इस तरीके से हम लोग इस awaitItem का यूज़ करते हैं अपने टेस्ट केसेस को रन करने के लिए। तो इस तरीके से हम लोग Flows की Testing करते हैं। अब सवाल आता है कि Flows के अंदर हमारे पास स्टेट Flow भी होता है, शेयर्ड Flow भी होता है, तो उसके लिए टेस्ट केसेस कैसे लिखेंगे? तो सेम ही बिहेवियर होता है। स्टेट Flow जो है वो उसी तरीके से काम करता है जिस तरीके से आपका लाइव डेटा काम करता है। तो आप उसको वैल्यू इनपुट में देते रहोगे कि भैया ये लो वैल्यू, तो उसकी स्टेट चेंज हो जाएगी और उसकी वैल्यू के लिए आप वेट करते रहोगे कि भैया जो मैंने वैल्यू दी थी क्या वही वैल्यू आ रही है। अगर वही वैल्यू आ रही होगी तो आपका टेस्ट केस पास हो जाएगा। तो उसके लिए टेस्ट केस लिखना सिंपल ही प्रोसीजर होता है, तो आप इजीली फॉलो कर पाओगे। तो ये था हमारा Flow की Testing के बारे में। तो आज की वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आपका कोई सजेशन है तो मुझे कमेंट्स के थ्रू बताएं। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ कुट कुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 I.